आज हम बनाएंगे Amla Chutney. इसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं चार आंवले जो कि 100 ग्राम के करीब हैं। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर लिया है हरा धनिया, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और नमक, भुना हुआ जीरा, हींग और काली मिर्च का पाउडर। अब सबसे पहले हम इन आंवला को बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लेंगे इस तरीके से। आंवला को काटने से पहले हमने अच्छे से धो लिया था और इनको ड्राई कर लिया था। यहाँ पर हमने आंवला कट कर लिए हैं। अब मैंने यहाँ पर एक मिक्सर जार लिया है, इसमें हम ये कटा हुआ आंवला डालेंगे। इसके साथ ही हमने यहाँ पर तीन हरी मिर्च ली है, इसको भी हम काट के इसमें डाल देंगे। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर आठ से दस लहसुन की कली ली है और एक अदरक का टुकड़ा, अदरक के टुकड़े को भी हम इसमें काट कर डाल देंगे, इससे कि ग्राइंड करने में आसानी होगी। अब हमने यहाँ पर हरा धनिया लिया है, इसको भी हम जार में डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक। इसके साथ ही हमने भुने हुए जीरे का पाउडर लिया है, वो भी हम इसमें एक छोटा चम्मच डालेंगे। इसके साथ हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच हींग पाउडर और आधा छोटा चम्मच काला नमक। अब हम इसको ढक्कन लगाएंगे और इसको पीस लेंगे। हमने चटनी पीस ली है, आप देख सकते हैं हमको चटनी ऐसी रखनी है। अब हम इसको सर्व कर देते हैं। हमारी चटनी तैयार है। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें।